हेलो प्यारे बच्चों, आज हम कर रहे हैं वर्कशीट नंबर थ्री। ये वर्कशीट Th class के लिए है और साइंस की वर्कशीट है। तो सभी बच्चे तैयार हैं? देखो बच्चों, वर्कशीट के अंदर क्या समझाया हुआ है। इससे पहले की वर्कशीट में हमने सीखा था विलयन को बनाना। विलयन मतलब सॉल्यूशन को बनाना। अब हम सीख रहे हैं सॉल्यूशन कितने तरह के हैं, मतलब विलयन हो कितने तरह के सकते हैं। उसमें एक आता है निलंबन। निलंबन जिसे इंग्लिश में सस्पेंशन कहते हैं। तो जिज्ञासा दीदी से पूछ रहा है ज्ञान। ज्ञान कहते हैं मैंने इस जार में रखे पानी में थोड़ी मिट्टी मिला दी है, जैसा कि आप सबको दिखाई दे रहा है ये पानी है, उसके अंदर उसने मिट्टी मिला दी। रंग देखो कितना डार्क सा दिखाई दे रहा है, दिखाई दे रहा है पहले वाले जार के अंदर कितना डार्क कलर है। अच्छा, उसके बाद विलयन तैयार कर लिया। भाई विलयन में दो चीज़ें मिलानी है, ठीक है। इसने एक विलयन तैयार कर दिया, एक मिक्सचर तैयार कर दिया। ओके, पहले तो मिट्टी के कण इसमें मिल गए थे, लेकिन कुछ समय बाद क्या देखा उसने, थोड़े से मिट्टी के कण कम हो गए, मतलब नीचे बैठने शुरू हो गए और पानी थोड़ा साफ हो गया। और थोड़ी देर उसने जब रखा तो क्या देख रहा है कि मिट्टी के कण नीचे नीचे बैठते जा रहे हैं। और, और एक घंटा डेढ़ घंटे बाद वो क्या देख रहा है कि सारे कण नीचे बैठ गए, बहुत ही कम जो मिट्टी के कण है वो पानी के अंदर दिखाई दे रहे हैं। अच्छा, तो ऐसा क्यों हुआ? अब कौन कह रही है? जिज्ञासा दीदी बता रही है ज्ञान को। देखो ज्ञान, जो मिश्रण तुमने बनाया उस विलयन, उसे विलयन नहीं निलंबन कहते हैं। इस तरह के सॉल्यूशन, इस तरह के मिश्रण को क्या कहते हैं? निलंबन। कितने बच्चों को याद हो गया? अगर पानी में हम मिट्टी मिलाते हैं और वो मिट्टी थोड़ी देर बाद नीचे बैठ गई तो ऐसे विलयन को निलंबन कहते हैं, क्योंकि इसमें मिट्टी के कण पानी में घुलते नहीं, नहीं घुलते ना। अब मिट्टी के कण कहलाते हैं विलय और पानी क्या कहलाता है? विलायक। बल्कि अस्थायी रूप से लटके या बिखरे रहते हैं और आंखों से स्पष्ट दिखाई देते हैं। इसमें आपको आराम से पानी के अंदर मिट्टी दिखाई दे रही है, मिट्टी नीचे बैठ गई, अभी भी पानी के अंदर थोड़ी सी मिट्टी के कण हैं, ठीक है। तो ऐसी जो विलयन तैयार होता है, एक मिश्रण तैयार होता है, इसे क्या कहते हैं? निलंबन। इस मिश्रण का नाम विलयन है और ये एक विषमांगी मिश्रण है। विषमांगी क्यों है? क्योंकि दोनों चीज़ आपस में मिली ही नहीं। ओके दीदी, क्या इस विलय को विलायक से आसानी से अलग किया जा सकता है? आप बताओ जरा, विलय कौन है? मिट्टी। और विलायक कौन है? पानी। क्या आप पानी के अंदर से मिट्टी अलग कर सकते हो? कितने बच्चे कह रहे हैं? वेरी गुड, बहुत सारे बच्चे कह रहे हैं यस मैम कर सकते हैं। अब कैसे कर सकते हो आप? मिट्टी तो पानी से अलग कर सकते हो, घर में भी करते होंगे, मतलब आपकी मम्मी को देखा होगा, नहीं तो पुराने लोगों को देखा होगा, वो क्या करते थे बेटा, कपड़े में से पानी को छान लेते थे। अच्छा, और भी बना सकते थे हम और अच्छा फिल्टर, घर में आरओ या फिल्टर लगे होते हैं उसमें भी तो यही होता है ना।
हाँ ज्ञान, इन्हें फ़िल्टर पेपर या किसी भी महीन कागज़ या कपड़े से छानने की विधि से अलग किया जा सकता है। तो आज हमने क्या सीखा है? निलंबन। निलंबन के गुण कितने समझ आए? ये एक विषमांगी मिश्रण है। अगर गुण मतलब इसके बारे में हमें बताना है तो निलंबन एक विषमांगी मिश्रण होता है। वेरी गुड जब इस मिश्रण को कुछ देर के लिए खाली छोड़ दिया जाए, शांत छोड़ दिया जाए तो ये कण नीचे बैठ जाते हैं। तो इसका मतलब ये विलयन कैसा स्थायी विलयन बन जाता है क्या? नहीं, यह अस्थायी विलयन होता है। ओके। दूसरा पॉइंट, इसके कणों का आकार बड़ा होने की वजह से इसे आँखों से देखा जा सकता है। तीसरा पॉइंट, ये निलंबित कण प्रकाश की किरण को फैला देते हैं। मतलब अगर हम इस पानी के अंदर से प्रकाश को डालें, जैसे लेज़र लाइट ली बेटा, और मैंने यहाँ रखी लेज़र लाइट और यहाँ से मैंने प्रकाश डालना शुरू किया तो क्या हुआ, वो लाइन में नहीं गया, जबकि क्या हुआ, अंदर ही अंदर फैल गया। इसका मतलब ये पानी जो निलंबन वाला तैयार हुआ है विलयन, वो किसको फैला देगा? प्रकाश की किरण को फैला देगा। ठीक है? अच्छा, जब तक ये कण नीचे बैठ नहीं जाते, इन्हें छानने विधि से अलग किया जा सकता है। चलो प्रश्न उत्तर करते हैं, क्या निलंबन में से प्रकाश का पथ दिखाई देता है? तो आंसर यहीं पर लिखा हुआ था आपका, सभी बच्चे देखेंगे, बताओ जरा। निलंबन निलंबन कण प्रकाश की किरण को फैला देते हैं, जिसके कारण उनका पथ या मार्ग साफ दिखाई देता है। ठीक है, क्योंकि अब ये क्यों दिखाई देता है? क्योंकि इसका आकार क्या होता है, इसके कणों का बड़ा होता है, और बड़ा आकार जब प्रकाश को रोकता है तो वो हमें साफ दिखाई देता है। बड़े कण होते हैं ना, वो प्रकाश को रोक देते हैं। अगला क्वेश्चन है, मतलब देखो बेटा, ऐसा किस लिए होता है? क्योंकि निलंबन के कण बड़े होते हैं। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि इसके कणों का आकार बड़ा होने की वजह से इसे आँखों से देखा जा सकता है। और बड़ा आकार होता है तो क्या करेगा ये? बड़ा कण है, प्रकाश ये ऐसे जा रहा है, मान लो ये बॉटल में से जा रहा था प्रकाश, अब यहाँ पर है कण बड़े बड़े, जैसे ही प्रकाश इसमें से गया तो क्या होगा, ये प्रकाश के लिए लेज़र लाइट यूज़ कर रही हूँ बेटा यहाँ पर, ओके। तो प्रकाश की किरण जब इसके अंदर से गई तब यहाँ पर है छोटे-छोटे कण, थोड़े बड़े कण, और उन्होंने इसको रोक दिया और इसे फैला दिया, है ना। तो इसीलिए हमें इसमें दिखाई देगा प्रकाश फैलता हुआ। अच्छा, क्योंकि विलयन के कण बड़े होते हैं, लिख के निलंबन के कण बड़े होते हैं। निलंबन और विलयन में क्या अंतर है, इसका अंतर स्पष्ट कीजिए। तो पिछली वर्कशीट में हमने विलयन के बारे में पढ़ा था, अब हम पढ़ रहे हैं निलंबन के बारे में। दोनों के गुण में अंतर कर देना। निलंबन के कण बड़े होते हैं, विलयन के कण छोटे होते हैं। पहला पॉइंट, निलंबन निलंबन एक विषमांगी मिश्रण है, जबकि विलयन एक समांगी मिश्रण है। मैं आपको पूरी लाइंस नहीं लिख रही हूँ बेटा, मैं यहाँ लिख रही हूँ। पहला पॉइंट तो आप यहाँ पर जो नाम पहले दे रखा है, निलंबन पहले दे रखा है, आप लोग यहाँ पर निलंबन लिख देना। यहाँ पर क्या लिखोगे, विलयन लिख देना, ठीक है। निलंबन के कण बड़े, कण होते हैं बड़े, पूरी लाइन लिखना। इसके कण छोटे, यहाँ पे लिख देना छोटे, इसके कण छोटे होते हैं। दूसरा, ये एक विषमांगी मिश्रण है, विषमांगी, और ये एक समांगी मिश्रण है। अच्छा, मैं पूरी पूरी लाइन नहीं लिख रही, आपको समझाते हुए लिख रही हूँ, आप पूरी लाइन लिखिएगा, ठीक है। अच्छा, निलंबन का उदाहरण पानी में मिट्टी, विलयन का उदाहरण पानी में चीनी। अब अगला क्वेश्चन कहता है ये, इनमें से छाटिए। आटा अगर पानी में मिला दूं तो ये कैसा मिश्रण तैयार होगा? क्या पानी के अंदर आटा मिलाने के बाद आटा थोड़ी देर बाद नीचे बैठ जाएगा? बैठ जाएगा, तो ये तो निलंबन हो गया। ओके, पानी के अंदर नमक मिला दूं तो क्या नमक नीचे बैठ जाएगा? नहीं बैठेगा। तो पहला उदाहरण तो है आपका निलंबन का, जबकि दूसरा उदाहरण है विलयन का। तो यहाँ लिखोगे, ऐसे लिखना, आटा और पानी लिखकर बेटा, आटा जमा पानी लिखना और उसके सामने लिख देना है कौन सा मिश्रण है बेटा, निलंबन, निलंबन, सॉरी, ठीक है, निलंबन, म की बिंदी ऊपर लगा दिया। ओके, ऐसे एरो डाल देना, या फिर क्या करोगे आप इसके लिए, या फिर आप ऐसे करो बेटा, यहाँ पे मिश्रण लिख दो, आटा जमा पानी, और यहाँ पर दूर लिख दो निलंबन, बस इतना भी बहुत है, आपको पता है ये निलंबन है। यहाँ पर देखो नमक और पानी, और वहाँ पर क्या लिखोगे, ये है विलयन। अगला देखो रेत और पानी, रेत भी तो नीचे बैठ गया, रेत और पानी भी निलंबन, ठीक है, पूरा लिख लेना। हल्दी और पानी, हल्दी नीचे बैठ जाएगी क्या? थोड़ी सी हल्दी लेंगे तब तो पूरी मिली रहेगी। अगर बहुत सारी हल्दी ली तब वो नीचे बैठेगी, लेकिन फिर भी रहेगा तो पानी और हल्दी आपका निलंबन नहीं होगा, जबकि क्या होगा बेटा? विलयन में आ जाएगा। निलंबन के कोई तीन गुण लिखिए, इनमें से कोई भी तीन गुण आप लिख दीजिएगा, यहाँ दिए हुए हैं। यह एक विषमांगी मिश्रण है, इसके कणों का आकार बड़ा होता है, बस। ये प्रकाश की किरण को फैला देता है और छानने विधि से इसको अलग किया जा सकता है। पूरे पूरे पॉइंट्स नहीं लिखने, इतना ही लिखना। यह एक विषमांगी मिश्रण है, इसके कणों का आकार बड़ा होता है, होता है लिखना। ये निलंबित कण ये प्रकाश की किरण को फैला देते हैं, इसे छानना विधि से अलग किया जा सकता है। चार पॉइंट्स लिखवा दिए तो सभी बच्चों को समझ आ गया होगा। चलिए, दो गज अथवा छः फीट की शारीरिक दूरी का आपको पालन करना है। जब तक स्कूल नहीं खुलते हैं, घर पे हो, तब भी आपको इन चीज़ों का पालन करना है, ठीक है। और सभी बच्चे वीडियो को पूरा देखना जिससे कि आपको समझ आए। कई बच्चे मेरे पास मैसेज करते हैं कि मैम मुझे अभी भी अच्छे से नहीं समझ में आई, तो क्या करना है, एक बार और देख लेना है, फिर समझ आ जाएगा। Thank you बच्चों, thank you for watching. Next worksheet आपके पास जल्दी ही आ जाएगी, ठीक है।